बार निवाड़ी विधानसभा में तीस हजार के वोटन से जीत रहा है अनिल जैन, बहुत अच्छी स्थिति है।
ये चुनाव विकास पे लड़ रहे हैं हम, विकास और विकास दिख रहा है।
विकास
भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कोई घर नहीं है जहां पे प्रशासन की योजना उस घर तक ना पहुंची हो।
अंदर हम तो हो गए रेन ककुआ की कुतिया और जैन साहब की करें का है। आप इतना जन सैलाब देख रही हो जैन साहब के संग।
भारतीय जनता पार्टी कम से कम जो है तीस और बीस हजार के वोटों से अंतर से जीतेगी।
बहुत ही जोरदार और अच्छे बहुमत से जीतेंगे, क्योंकि इनने इतना अच्छा काम किया कि हर व्यक्ति के घर जाके कुछ ना कुछ लाभ मिला, हर एक घर में लाभ है।
अच्छे
रात और दिन वो आदमी काम करता रहता है कोरोना जैसी स्थिति में, जबकि वो उसका बेटा और स्वयं है और पत्नी है, तीन लोग हैं। इसके बाद भी कोरोना कोरोना होने के बाद अस्पतालों में घूमता रहा, रैंडम इंजेक्शन उसने मंगवाए।
नंदराम कुशवाहा जी की मिट्टी पिट गई, वो कोई काम के नहीं रहे।
मैं तो भारत भारतीय जनता पार्टी के साथ हूँ, माननीय शिवराज जी के साथ हूँ और माननीय भारत सिंह कुशवाहा जी के साथ हूँ।
के दस साल में क्या करो काम, तो कछु काम बतावे भी है जनता?
नहीं है, बहुत विकास करो। नल जल योजना है, लाडली लक्ष्मी योजना है, हर गांव में सीसी, हर जगह।
नमस्कार, इस वक्त हम लोग निवाड़ी विधानसभा के लिधौरा गांव में हैं और लिधौरा ये वनग्राम है। वनग्राम माने पूर्व वन क्षेत्र से घिरो भाव एक गांव जितने लोग रहते हैं, अपनो जीवन यापन करते हैं। विधानसभा को चुनाव चल रहा हो, उस चुनाव को प्रचार प्रसार चल रहा है। आज तमाम भाजपा इतने प्रचार प्रसार के लाने आए थे, अपनो जनसंपर्क करवे के लाने आए थे। तो हम लोगों ने सोची कि इन लोगों से भी बात करी जाए, इन लोगों से भी समझा जाए कि आखिरकार जी लोग क्या चाह रहे हैं, क्या स्थिति है और अब कितनों का इनमें उत्साह नजर आ रहा हो। जी जी पर्चा लें, अपना प्रचार कर रहे हैं, पर्चा लेके। हमारे संगे जिला पंचायत सदस्य प्रमोद जी भी हैं, वार्ड नंबर एक से। अच्छा, बहुत सारी जिला पंचायत सदस्य तो भग गए छोड़ छोड़ के, आप ही बचे।
देखो सबकी तो हम नहीं कह सकते, लेकिन हम अपनी जो जरूर जा कह सकत कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जिला पंचायत सदस्य बने और जो जनता ने विश्वास किया उस पर खरा उतरने का मैं भरपूर प्रयास करूंगा।
बाकी को पे कछु ना कहो।
देखो अब को पे कछु कने कि आपने देखा ही लो तो जब जिला पंचायत अध्यक्ष को चुनाव हो तो कछु जने मुंडन करा रहे थे, कछु जने दिल्ली घूम रहे थे, कछु जने उज्जैन घूम रहे थे।
हाँ।
अब उनकी तो क्या कने भाई, मैं तो भारतीय जनता पार्टी का एक सिपाही हूं और भारतीय जनता पार्टी का सिपाही होने के नाते मरते दम तक मैं अपनी पार्टी में तन मन धन से समर्पित हूं।
हाँ। अच्छा, गांव-गांव जनसंपर्क के लाने जा रहे चाचा आप और हैं, प्रचार कर रहे हैं, बता रहे कि अनिल जैन को विधायक बनाओ। लोग पूछे कि दस साल में क्या करो काम, तो कछु काम बतावे भी है जनता?
नहीं है, बहुत विकास करो, क्या नहीं करो।
का?
नल जल योजना है, लाडली लक्ष्मी योजना है, हर गांव में सीसी, हर जगह भवन, ऐसी कौन सी जगह जाना हुआ वो can Betwa link परियोजना आई रही है, सीएम राइज स्कूल, दुनिया की बहुत सम, सारी समस्या है।
हाँ।
सुविधाएं जिला बना दिया।
इन मुद्दन पे चुनावी मैदान में हो।
जी जी, जिला जिला बना दिया।
अच्छा, चुनावी मैदान में निर्दलीय नंदराम भी हैं, सपा से मीरा दीपक यादव भी हैं और तमाम नेता हैंगे। आप लोग देख रहे हो, का है रुझान, का लग रहा हो?
रुझान जो है भारतीय जनता पार्टी कम से कम जो है तीस और बीस हजार के वोटों से अंतर से जीतेगी।
हम्म। बीस हजार वोट बहुत हो चाचा।
बीस हजार वोट पिछली बार तो जी, इससे पिछली बार तीस हजार से जीती थी। बीस हजार का जाना है, बीस हजार का जाना है, बीस हजार का तीस हजार से भी शायद जीते।
हम्म। जीते हो। नंदराम कुशवाहा जी को आप लोगों ने राज्य मंत्री बनाओ, बेई भगला निर्दलीय।
नंदराम नंदराम कुशवाहा जी की मिट्टी पिट गई, वो कोई काम के नहीं रहे।
हाँ।
वे बिल्कुल जो है मिट्टी में मिल गए। काहे के उन्हें पांच पार्टियां बदल चुके।
हाँ। हाँ।
वे कांग्रेस में रहे, दूसरी बहुजन बीएसपी में रहे और आ, साइकिल में रहे और कौन सी पतंग वाली में रहे, जाने कितनी पार्टियां बदल बदल के बीजेपी में आए थे।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
अब बीजेपी ने उन्हें मंत्री बना दिया तो, तो मंत्री उनने गलती करी ना कि उन्हें मंत्री बनाओ, मंत्री बना गलती करी हमारे माननीय शिवराज सिंह ने कि उन्हें मंत्री नहीं बनाने, तो पहले उनकी कार्यशैली देख लेते कि इनकी कार्यशैली क्या है, पीछे को बैकग्राउंड देखते, इसके बाद फिर उन्हें जो है अगर रहते संगे तो उन्हें आगे मंत्री बनाते।
हाँ। बीजेपी ने गलती करी थी। हाँ। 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 एक चर्चा है कि पड़ोसी विधायक ने उकसा दो कि हो लड़ जाओ।
हाँ बिल्कुल सही बात है।
हाँ।
बीस लाख रुपए दे के उन्हें कि तुम लड़ो अनिल जैन को हराओ हम, ताकि तुम्हारा वोट जो है कटे तो हमें फायदा हो गया।
हाँ। हाँ।
सही बात है या तो बीस लाख रुपए दिए हैं और चुनाव लड़ रहे हैं बीस लाख में भी, तो वे तो बिकाऊ हैं।
हम्म। हम्म।
बिकाऊ जो अगर उन्होंने बीस लाख दे, हम लोग तीस लाख कर लगे तो बिकाऊ हमारे संगे आ जाए।
है तुम नो तीस लाख?
अरे नहीं, बात कह रहे हैं हम, तीस लाख की बात नहीं कह रहे, जैसे अगली पार्टी ने दे और हम उन्हें कल कल के कल के दिन उन्हें हम ऑफर दे दें,
है। हाँ, क्या कह रहे? हाँ।
कल के दिन हम उन्हें ऑफर दे दें कि भाई आओ हम उनसे ज़्यादा दे रहे हैं, तो भाई हम नो आ जाए हैं। हैं?
भैया, कितने गाँव में घूमे आए, क्या स्थिति है, क्या माहौल लग रहा हो?
सुबह से चार पांच गांवों में घूमे आए हैं।
कौन कौन से गांव में?
कनौरा, हीरापुरा, दुलावनी और काशीपुरा भी घूमे आए, लुधौरा भी आ गए हैं।
हाँ। हाँ।
तो यहाँ पर जोरदार स्वागत हो रहा है विधायक जी का, बहुत ही जोरदार और अच्छे बहुमत से जीतेंगे, क्योंकि इनने इतना अच्छा काम किया कि हर व्यक्ति के घर जाके कुछ ना कुछ लाभ मिला, हर एक घर में लाभ है।
हाँ। अच्छे बहुमत से जी। हम्म। हाँ। हाँ।
और एक ऐसा मतलब विधायक जी ऐसे आदमी हैं कि कोई भी एक सा बच्चा भी चला जाए तो उसकी सुनते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे नहीं है कि आप जा रहे कोई नेता तो सुनता ही नहीं, कहते हुए झांसी हैं कहीं इस सिटी में उस सिटी नहीं, कोई नहीं। विधायक जी सिंपल आदमी हैं और हर व्यक्ति को अपना मानते हैं और अच्छा काम करते हैं, इसलिए पूर्ण बहुमत से जीत होगी।
हम्म।
कम से कम अच्छा हर हर कास्ट का बहुमत है, हर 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 कास्ट साथ में है और हर हर कास्ट को साथ में लेके चलते हैं, इसलिए अच्छे खासे वोटों से जीत होगी विधायक जी की।
कल तक जो अपने हते चाचा भी आज पराये हो गए, आज भी खुल के नाव ले रहे। अनिल जैन ने घोटाले करे, बोले घोटाले नहीं करी तो नाव काहे नहीं ले रहे भाई, मंचन से बोल काहे नहीं रहे, अधिकारियों से शिकायत काहे नहीं कर रहे? सीधी सीधी अब तो नाव लेके होने लगी पंचायत।
ऐसा है, अनिल जैन जी साफ स्वस्थ व्यक्ति हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
अनिल जैन जी हमेशा गरीबों का काम करते रहे हैं, गरीबों की मदद करते रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
अनिल जैन जी ने निवाड़ी में यह बता दिया है कि विधायक ऐसे काम करता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
अभी तक हमारी संतावन साल की उम्र हो गई है, आज तक ऐसा विधायक नहीं मिला कि जन जन को प्यारा हो, जन जन का काम सुनता हो, जन जन का काम करता हो।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
रात और दिन वो आदमी काम करता रहता है।
हम्म।
कोरोना जैसी स्थिति में जबकि वो उसका बेटा और स्वयं है और पत्नी है, तीन लोग हैं, इसके बाद भी कोरोना कोरोना होने के बाद अस्पतालों में घूमता रहा, रैंडम इंजेक्शन उसने मंगवाए और जगह जगह उसने मरीजों का ध्यान दिया।
हम्म। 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 हम्म।
और उस मरीजों के ध्यान देने में स्वयं बीमार हो गया कोरोना के समय पे, जबकि वो खुद भोपाल में भर्ती रहे।
हम्म। हम्म।
उनकी जान माना जाते जाते बची है।
हम्म।
उनके विरोधी तो जय कह रहे थे कि बस अब तो अब दोबारा चुनाव माने मध्यवर्ती चुनाव होना है।
अच्छा।
हाँ, लेकिन अनिल जैन जी भगवान की कृपा है, इस जनता का आशीर्वाद है, अंत अनिल जैन जी फिर स्वयं लौट के आ गए और आपकी दाल में मंत्री बनेंगे।
हम्म। हम्म। मंत्री, कैबिनेट मंत्री और उप मुख्यमंत्री, तमाम प्रकार के मंत्रियों की बात चल रही है। अखिलेश यादव जी के पास पिछली बार राहुल गांधी जी को फोन आओ तो मीरा यादव जीते तो उप मुख्यमंत्री भी बन सकती हैं। इधर पक्के में अनिल जैन मंत्री बने, कैसे तीसरी बार के विधायक हैं, अगर आप लोग जिता के ले जाओ तो आश्वस्त हो।
बनेंगे।
कैसे बगल के विधायक कह रहे हैं हम तो पंद्रह महीना भय, अब जे हैट्रिक लगा रहे तो जे हमसे सीनियर तो उन्हीं ने पहुंचा दो का नंदराम को, का उन्हीं के खा, ज़्यादा खास थे हमने सुनी।
नहीं, अनिल जैन जी मंत्री बनेंगे इस बार।
हाँ मंत्री तो बने, आप समझे नहीं चाचा, आप समझ गए हो। आप समझ
हमने तो पूरी पहले सबसे पहले कह दी थी कि ये मंत्री बनेंगे।
हाँ हाँ हम्म हम्म
कहा था कि नहीं? आपको वहाँ जब वार्तालाप हुई मैंने क्या कहा था आपसे कि ये मंत्री बनेंगे, सौ में सौ परसेंट बनेंगे।
हाँ, लेकिन बगल को विधायक नहीं बनन दे रहा हो मंत्री, नंदराम को भेजा दो,
बगल को विधायक, बगल को विधायक पहले विधायक ही तो बन नहीं पा रहा हो, बगल को नहीं बन पा रहा विधायक, बगल को नहीं बन पा रहा विधायक।
नहीं बन पा रहा हो। हाँ हाँ
हाँ हाँ बच्चा, बगल को नहीं बन पा रहा हो। ये तो अब सोच है लोगों की, लेकिन है कहीं कुछ नहीं।
नहीं बन पा रहा। हाँ चाचा आपको क्या लग रहा हो?
नंदराम तो हो गए रेन ककुआ की कुतिया उन और जैन साहब की करें का है।
हाँ
आप इतना जन सैलाब देख रही हो जैन साहब के संगे, और नंदराम को तो समझ लो उन्हें रुपया दिखा रहा तो केवल रुपया में, हाँ रुपया ही में है, क्लियर ही हो पक्का।
हम्म हाँ रुपया में आए, पक्की बात है जा भैया। काय कौन रुपया दे नंदराम को?
अब नंदराम की और उनके विवेक की बात है, वो क्यों चुनाव में खड़े हो गए जो जाने। हम तो ये जानते हैं कि हमारे प्रत्याशी अनिल जैन जी हैं, भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी हैं।
हाँ हम्म हाँ हम्म
दस सालों में जो चुनाव वो लड़ रहे हैं वो विकास पर लड़ रहे हैं।
हम्म
आपको विकास देखना है तो आप निवाड़ी चलिए, हमारी नगर पंचायत में हम दिखा सकते हैं आपको।
हम्म हम्म
आज दुकानों की स्थिति ये थी कि एक दुकान के लिए दस लोग खड़े रहते थे और आठ हज़ार रुपया किराया, नौ हज़ार रुपया किराया।
हम्म
आज इतनी दुकानें बनवा दी हैं उनने नगर पंचायत से कि आज आम आदमी को एक एक दुकान आराम से पर्याप्त हो सकती है।
हम्म।
आप स्टैंड पे मार्केट बन गया एक सरकारी पाँच सौ, हाँ वही पाँच सौ छः सौ रुपया महीने में मिल, जहाँ छः और सात हज़ार रुपया किराया लगता था, आज पाँच सौ छः सौ रुपये रुपये में आपको दुकान मिल जाएगी।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
ये धर्मशाला का पूरा मार्केट बना, अस्पताल के सामने वाला मार्केट बना, और अंबेडकर चौराहे का अभी पूरा होने वाला है फील्ड नंबर दो के फील्ड का।
हम्म। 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 हम्म।
और आप सड़कें देखिए, चलिए हमारे वार्ड में एक से पंद्रह वार्ड हैं हमारे निवाड़ी में, पूरे पंद्रह वार्डों में आप सड़कें सीसी देखिए आप। तो ये चुनाव विकास पे लड़ रहे हैं हम, विकास, और विकास दिख रहा है।
विकास। हम्म।
आप चलिए, हमारे विधायक जी चाहते तो एक ही जगह, लेकिन उन्होंने हर चीज़ दूर दूर पे। आप चौराहा तरफ चले जाइए, चौराहा तरफ वहाँ अस्पताल बनना है।
हम्म।
आप लछनपुरा पंद्रह वार्ड के और आगे चले जाइए, वहाँ किसान केंद्रीय विद्यालय किसान वाला वो कौन सा बोलते हो वो बन केंद्रीय विद्यालय बनना है।
कृषि हम्म।
आप घुघुआ रोड पे आ जाइए, इस तरफ आपकी जिला डीजे जज जिला अदालत बन रही है, आपकी
जिला अदालत है, आरटीओ
हम्म।
आरटीओ ऑफिस है।
ऑफिस है, नापतोल विभाग है।
तो उन्हें मतलब निवाड़ी का एक विस्तार दिया कि चारों तरफ ऑडिटोरियम बन रहा है करोड़ों की राशि से स्टेशन रोड पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब जो विकास है और हो रहा है, दिख रहा है विकास, कोई छोटी चीज़ तो है नहीं कि जेब में रख लें, जो दिख रहा है।
लेकिन लेकिन ले, हाँ।
सीएम राइज आ गया असाटी में, अब पीएम और पीएम राइज, पीएम राइज
हाँ। विकास है जेब में, जा बात हम मान गए कि विकास को जेब में नहीं रख सकते, घूम सकत के कोई देख ना पाए।
नहीं रख सकते।
विकास ये दिखाए, आपकी बात से सहमत हैं, आपको दिखा रहा हूँ।
दिखा रहा, दिख रहा, हाँ
दूसरी चीज जा है कि आपकी पार्टी में अब दो महीना तक उतना को देख लो अपन पिछाई को, दो ही महीना पहले रोशनी दीदी होती भारतीय जनता पार्टी में, दो ही महीना पहले अमित राय होत करते आपकी पार्टी में, दो ही ढाई महीना पहले मंत्री जी को भी हूटर बजत नजर आता, तीन ही जना गायब हैं, पार्टी ही छोड़ दी, इसे नुकसान ना हुई है।
हाँ हाँ। हम आपको एक बार देखो, एक बात हम आपसे फिर बोल रहे हैं,
अब क्या है,
हाँ हाँ।
हमने फिर कहा था ये नेता नगरी है, हमारे विधानसभा के जो विधायक हैं निवाड़ी के अनिल जैन जी, इन्होंने बहुत छोटे स्तर से राजनीति शुरू की थी।
हम्म। हम्म। हाँ।
मतलब आज उन्हें बीस पच्चीस साल लगे, तब वो बीस पच्चीस साल में जनपद अध्यक्ष तक पहुंचे थे, और बीस पच्चीस साल के बाद उनको इस मुकाम तक पहुंचे।
हम्म। हम्म। हो। हम्म। हम्म।
अब राजनीति एक धैर्य होना चाहिए।
हम्म।
रोशनी जी की भी उम्र अभी ज़्यादा नहीं थी ना अमित राय की, अभी बहुत मौके आते, उनको भी पार्टी देखती, सब समझती।
हो। हम्म। हो। हम्म। हम्म।
अब रोशनी जी वही तो कह रहे हैं, थोड़ा विवेक की कमी है, अब उनके पास विवेक थोड़ा और अच्छा होता तो यहीं रहते, विधायक जी के साथ खड़े होते, कंधे से कंधे मिलाकर चुनाव लड़ रहे होते उन्हीं के चुनाव, और आगे उन्हें पार्टी देखती है कि उनका अच्छा कार्य लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये थोड़ी थोड़ी है कि अनिल जैन को।
अच्छा बे तो बे आप नहीं की उमे हो का बात बा जिला पंचायत अध्यक्ष के उमे सदस्य को महत्वपूर्ण योगदान रहा, माने आप उनकी टीम मेंबर हो एक तरीका से, उनकी माता जी के उनके नहीं।
उनको कहबो जो है कि एक नट बोल्ट की दुकान खोलवे वालो व्यक्ति इंदौर में फ्लैट, बंगला, भोपाल में कछु जो कछु ये सब चीज़ें हैं, खुल के भी विधायक पे आरोप लगा रहे हैं।
देखिए देखिए भारतीय जनता पार्टी का यहाँ सभी लोग खड़े हैं, इसमें ये पता नहीं है कि किसको विधायक बनना है आगे चल के और किसको कार्यकर्ता रहना है।
हाँ।
ये भारतीय जनता पार्टी की खूबसूरती है कि किस व्यक्ति को कहाँ से निकाल के कहाँ खड़ा कर दे, ये भारतीय जनता पार्टी की पहचान है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी से सभी लोग जुड़ते हैं। अब रहा सवाल कि आपने कहा कि तीन तीन लोग पहले थे आज नहीं है, तो आशाएं दो महीना पहले हते, तो उनको भी हम जवाब दे वो जो चाहते हैं कि सबसे पहले पेड़ आज लगाओ तो आज ही ऊपर फल नहीं लगे, उसको थोड़ा बढ़ने में टाइम लगेगा और सब्र करना पड़ेगा, और सब्र आप करेंगे तो निश्चित तौर पे फल आपको जरूर मिलेगा।
हाँ, दो ही महीना पहले हते आपके संगे। हाँ।
ये भारतीय जनता पार्टी की खूबसूरती है। मैं भी तो एक जिला पंचायत सदस्य, मैं भी एक कार्यकर्ता था, मैं भी तो पंद्रह साल से विधायक जी के साथ में तीनों चुनाव में रहा हूँ, पार्टी में रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
आप बताइए, अभी तक मैंने कोई पार्टी के विरोध में कोई काम नहीं किया जीवन में। और मैं जब भी जिला पंचायत सदस्य के चुनाव में भी हम लोग सभी लोग मुंडन करा रहे थे, कोई घूम रहा था, कोई कहीं घूम रहा था, लेकिन मैंने कहा था जहां मेरी भारतीय जनता पार्टी का संगठन तय करेगा वहां प्रमोद कुशवाहा खड़ा रहेगा। आज भी मैं भी टिकट मांग रहा था।
अच्छा, आप आप भी कुशवाहा जी हो, आप भी दावेदार हते, आपको भी टिकट नहीं मिलो, आप फिर भी पार्टी में खड़े हो, लेकिन सवाल फिर भी घूम फिर के आज़ाद होते ही कि कुशवाहा समाज को कितना वोट काट ले जे नंदराम कुशवाहा, इसे की को नुकसान हुई है, सीधो सीधो नुकसान कहाँ हो रहा हो?
जी। जी। देखो
बहुत सारी बातें चलती हैं।
देखो भारतीय जनता, देखिए मैं आपको बताऊं, भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कोई घर नहीं है जहां पे प्रशासन की योजना उस घर तक ना पहुंची हो।
हम्म हम्म
रहा सवाल कुशवाहा समाज का, तो कुशवाहा समाज के अभी आप देख लिए कम से कम चार से पांच सरपंच आज मेरे साथ ही हैं।
हम्म
चार से पांच सरपंच आज साथ में क्षेत्र में घूम रहे हैं। और अब रहा कि दूसरा व्यक्ति कोई चुनाव लड़ रहा है समाज से, तो समाज जान चुकी है कि जब जो व्यक्ति पांच पांच दल बल देगा तो वो अपने स्वार्थ के लिए करेगा, ना कि जनता के स्वार्थ के लिए, ना कि समाज के स्वार्थ के लिए। जो लोग पांच पांच दल बदलते हैं वो खुद का विकास चाहते हैं, ना कि समाज का। मैं मानता हूँ भारत सिंह कुशवाहा जी का मेरे गुरु हैं, वो भी तो मेरे गुरु है ना, जिन्होंने मुझे इस, इसको आगे बढ़ाया।
हाँ हाँ।
जब मुझे टिकट नहीं मिला, विधायक जी को मिला, तो सबसे पहला फोन माननीय भारत जी का फोन आया। उन्होंने कहा प्रमोद जी विधायक जी को बधाई दे के आओ और पार्टी में पूरी निष्ठा और भाव से काम करना। और मैं काम कर रहा हूँ और मुझे विश्वास भी है भारतीय जनता पार्टी मेरा ख्याल रखेगी और जहां पार्टी मुझे दायित्व देगी मैं उसको निर्वहन करने का काम करूंगा। अब रहा व्यक्ति के, आप कह रहे कि पांच पांच दल, भाई पहले पृथ्वीपुर में आपने चुनाव लड़ा, चुनाव लड़ने के बाद में फिर आपने कहा वो ठीक नहीं है, अब निवाड़ी जाना चाहिए।
हाँ।
तो आप जनता सब जानती है, आप जानते भी हैं, क्योंकि जो पांच व्यक्ति पांच पांच दल बल देगा सब जानते हैं कि ये कहीं ना कहीं किसका स्वार्थ है। और मैं भी अपने समाज के लोगों से भी अपील करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि भारतीय जनता पार्टी के आप सहयोग करें और सहयोग में हमारे समाज के लोग हैं, ये भी नहीं है कि हमारे लोग नहीं हैं, सरपंच भी हैं हमारे, जनपद भी हैं, मैं खुद जिला पंचायत सदस्य भी हूं, हम सभी लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ में हैं और भारतीय जनता पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश में बनने जा रही है।
हाँ। हाँ। अच्छा, आजकल वे चंदा भी इकट्ठो कर रहे हैं, बहुत देखो जा रहा उन्हें, बहुत लोग पसंद कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं, इससे कितनों का फर्क पड़ सकता, आपको क्या लग रहा हो?
चंदा हमने देखी है, लेकिन चंदा तो भी जब भी कर सकते जब हूटर बजाते, जो आपके रहते ना कि चंदा।
देख रहे, देखी है आपने वीडियो? देखी? हम्म हम्म
चूंकि आप एक चीज बताइए, आपसे दो महीने पहले जब टिकट वितरण नहीं हुए थे, जब आप हूटर में जा रहे थे, जो शासकीय योजनाओं को जब भारतीय जनता पार्टी अच्छी लगती थी, आज वो ठीक नहीं लग रही है, तो कहीं ना कहीं स्वार्थ किसका है ये तो आप लोग सब जानते हैं।
हम्म हम्म नहीं जी, आपके साथी कह रहे हैं बीस लाख रुपया की कह रहे हैं बहुत सारे साथी।
अब देखो यार, इन लोगों को मालूम हुई है लेकिन हमें मालूम नहीं है।
हम्म
हमें तो जो मालूम है कि पांचवों दल जो आदमी बलदत तो वो मालूम हमें जरूर है कि जनता सब जानत, सब व्यक्ति को पता है कि इसमें किसका भला होने वाला है।
क्या लग रहा भैया, पांच पांच दल की कह रहा है बीस लाख रुपया की पंचायत सुनी कछु?
पहले भज जाओ आपको राम राम। पहली बात तो जाए आदमी की जितनी हैसियत हो उससे ज़्यादा मिल जाए तो वह भूल जाए तो वो कायम है, चाहे नंदराम जी हो चाहे अमित राय हो, उन्हें पद से हैसियत से ज़्यादा कछु मिल गाओ जैसे मैंने छोड़ दाओ।
हाँ राम राम। हम्म हम्म हम्म
और ये बार निवाड़ी विधानसभा में तीस हज़ार के वोटन से जीत रहा है अनिल जैन, बहुत अच्छी स्थिति है।
हम्म
और।
जी, तमाम लोग हते भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता गांव-गांव में प्रचार प्रसार कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं। जैसे आम पार्टी इनको जनसंपर्क चल रहा हो वैसे ही इन लोगों को भी चल रहा हो। ये लोग भी दूर दराज के गांव पहुंच रहे हैं प्रचार करने के लाने। प्रमोद कुशवाहा जी हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं और का कछु कही जब बहुत गंभीरता की विषय है कि नंदराम कुशवाहा आखिर कितनों समाज को वोट काट सकत, ई पे चर्चा हो रही थी।
मैं तो देखो, मैं तो भारत भारतीय जनता पार्टी के साथ हूँ, माननीय शिवराज जी के साथ हूँ और माननीय भारत सिंह कुशवाहा जी के साथ हूँ, क्योंकि मैं उनका शिष्य हूँ और उन्होंने मुझे राजनीति में लाए हैं।
हाँ।
मैं उनका बहुत बहुत आभारी हूँ कि जिन्होंने मुझे उंगली पकड़ के यहाँ तक खड़ा किया।
हाँ।
भारत सिंह कुशवाहा जी के साथ में, उनके साथ मुझे अगर प्राण भी देना पड़े तो उसके लिए मैं तैयार हूँ।
अच्छा, इस गांव में अभी आप गए थे, इसमें कुछ कुशवाहा बंधु हैं क्या?
नहीं, इसमें चूंकि यादव समाज के लोग हैं और अभी विधायक जी ने भी इसके बोला है कि करीब तीन किलोमीटर की एक सड़क है जो वन विभाग से है, जो वन विभाग से जगह है, तो उन्होंने कहा कि अगली बार जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन के आएगी तो सड़क भी यहाँ पे हम लोग देंगे।
हाँ। हम्म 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 ये थे प्रमोद कुशवाहा जी और तमाम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जिन्होंने अपनी बात रखी। क्या कुछ कहा इन लोगों ने, आपने जरूर सुना होगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।